हेलो एवरीवन, तो फ्रेंड्स आज मैं आपसे बहुत ही सुंदर neck design शेयर करने वाली हूँ। बिल्कुल सिंपल सोबर है। तो ये देखिए, सबसे पहले एक पैटर्न काटेंगे। तो ये मैंने बुकरम का टुकड़ा लिया हुआ है, इसको इस तरीके से फोल्ड कर लूँगी। तकरीबन ढाई इंच लंबा और इसकी चौड़ाई दो इंच होगी, तो यहाँ से एक इंच लेंगे इस तरीके से, इसकी कटिंग कर लेंगे। यहाँ से भी हल्की गोलाई दे देंगे। तो इस तरीके से देखिए पैटर्न तैयार हो गया है। अब मैं पेपर पेस्टिंग उठाऊंगी। तो ये देखिए पेपर फ्यूजिंग जो होता है फोल्ड में है ये, और इसकी जो लंबाई है आठ इंच ली है और इसकी चौड़ाई सात इंच है, मतलब डबल से सात इंच है, पूरी खोल के चौदह इंच है। तो यहाँ पे हम नेक की चौड़ाई लेंगे चार इंच। ये डिज़ाइन जो है बोट नेक पे होगा और यहाँ पे नेक की जो गहराई होगी वो साढ़े तीन इंच है। इसकी हम गोलाई लगाएंगे। अब एक एक इंच पे एक और गोलाई लगाएंगे, इसकी भी गोलाई दे देंगे यहाँ पे। तो इस तरीके से गोलाई दे दी है मैंने। ये जो पैटर्न ड्रॉ किया है यहाँ से हमारा फोल्ड है नेक, तो ये पैटर्न को इसी तरीके से मैं फोल्ड से यहाँ पे रखूँगी और अब खोल के रखूँगी इस तरीके से। इस तरीके से ड्रॉ कर लूँगी इसको मैं। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने ड्रॉ कर लिया है। इसी शेप में जो है कटिंग हो जाएगी। तो चलिए कटिंग कर लेते हैं। तो ये देखिए मैंने कटिंग कर ली है, यहाँ से भी कटिंग कर लेंगे। अब इसको हमने एक कपड़े पे सेट करना है, मतलब चिपका लेंगे। यहाँ से ये चिपक जाता है। तो ये कपड़ा लिया हुआ है मैंने और यहाँ पे उल्टी साइड से इसको रखेंगे और अच्छे से चिपका लेंगे। तो इसी शेप में जो है ये चिपक भी जाएगा। तो चलिए चिपका लेते हैं। तो ये देखिए मैंने चिपका लिया है अच्छे से। अब मुझे एक और कपड़ा चाहिए, तो मैंने ये वाला कपड़ा लिया है, पतला वाला, जो लाइनिंग का कपड़ा होता है ना, वो वाला लिया है, पतला वाला। तो इसको हमने इस तरीके से रखना है नीचे और यहाँ पे इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पे सिलाई हो जाएगी। इसी शेप में जो है हमारी सिलाई भी हो जाएगी। चलिए कर लेते हैं।
तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने सिलाई लगा ली है। अब क्या करना है कि यहाँ से पूरा इसी शेप में कट भी कर लेना है। ये इसी शेप में हम कट कर लेंगे मार्जिन छोड़ते हुए। तो चलिए कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरीके से मैंने कट कर लिया है जैसे आपको बोला था, और ये कोने तक मैंने कटिंग भी कर ली है। अब हम इसको पलट लेंगे। तो इसको मैंने अच्छे से पलटा बिल्कुल फिनिशिंग के साथ और इसको प्रेस कर लिया है। अब क्या करूँगी, यहाँ से हमारा बुकरम नज़र आ रहा है हमें, तो यहाँ पे एक सिलाई लगा लूँगी, इसका सेंटर कर लेंगे। अब मैं kurti उठा लूँगी। तो ये kurti है और इसमें मैंने क्या किया है, उल्टे साइड में ये जो फ्यूजिंग पेपर होता है ना पतला वाला, वो लगा दिया है। अब हम इस तरीके से ये कट मैंने यहाँ पे भी लगाया हुआ है और इस तरीके से जो है यहाँ पे बिल्कुल सेंटर में करके सबसे पहले तो ये मैंने सिलाई जो गोलाई की लगाई है इसके ऊपर एक सिलाई लगाएंगे। अब यहाँ पे इस तरीके से सिलाई लगाएंगे। तो इस तरीके से सिलाई लगा दी है मैंने। ये जो मैंने गोलाई की सिलाई लगाई है यहीं पे कट करेंगे थोड़ा ऊपर से गोलाई में। अब मैं जो है इसमें पाइपिंग लगाऊंगी। तो ये पाइपिंग ली है मैंने। कुर्ते को हम इस तरीके से कर लेंगे। यहाँ पे सिलाई हो जाएगी। तो फ्रेंड्स बिल्कुल रेडी है हमारा नेक पैच वर्क। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.